वंदे मातरम। आज की क्लास में पढ़ेंगे जीवाणुओं में पोषण। क्या होता है जीवाणुओं में पोषण? तो हम ये जानते हैं कि सभी जीवों में जीवन जीने के लिए क्या क्या होता है? पोषण की क्रिया होती है। तो यहाँ पर देखेंगे कि जीवाणुओं में पोषण किस प्रकार से होता है। आप ये बात जान लीजिए कि यदि सबसे अधिक पोषण विधियाँ पाई जाती है तो वो है जगत मोनेरा में। क्यों? क्योंकि जगत मोनेरा में जीवाणुओं को रखा गया है और जीवाणु में ही सबसे अधिक पोषण की विधियाँ पाई जाती हैं। तो यहाँ पर हम पोषण के आधार पर देखेंगे कि जीवाणु कितने प्रकार के होते हैं। तो पोषण के आधार पर यदि देखेंगे तो जीवाणु तीन प्रकार के होते हैं और वह कौन कौन सा है? तो पहला है स्वपोषी, फिर दूसरा है विषमपोषी और लास्ट है सहजीवी। तो यहाँ पर यदि पोषण के आधार पर जीवाणुओं को देखा जाएगा तो जीवाणु तीन प्रकार के होते हैं। पहला है विषमपोषी, फिर सॉरी स्वपोषी, विषमपोषी और सहजीवी। स्वपोषी का मतलब क्या होगा कि ये जो है नाम यहाँ पर देखिए स्व लिखा है, मतलब क्या होगा कि ये अपना भोजन स्वयं से बनाएंगे। विषमपोषी में क्या होता है कि यह अपने भोजन के लिए दूसरे जीवों पर डिपेंड रहते हैं और इसके अंतर्गत दो प्रकार के जीवाणु आते हैं, एक तो परजीवी भी हो सकते हैं और दूसरा मृतोपजीवी हो सकते हैं। उसी तरीका से सहजीवी जीवाणु कैसे होंगे? तो ये क्या करते हैं, ये भी अपने भोजन के लिए दूसरों पर डिपेंड रहेंगे, लेकिन उनको बदले में क्या देंगे, उनको भी लाभ प्रदान करेंगे, है ना। इसलिए यहाँ पर क्या लिखा है, सहजीवी। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखेंगे स्वपोषी को, है ना। तो स्वपोषी में क्या होगा, स्वपोषी में क्या होता है कि वे जीवाणु जो अपना भोजन स्वयं से बनाते हैं, इस तरीके से। तो हम ये जानते हैं कि जो स्वयं से भोजन बनाते हैं, है ना, तो उनमें क्या क्रिया होती है। जैसे कि पेड़ पौधों को हम देखते हैं, वो क्या करते हैं, अपना भोजन स्वयं से बनाते हैं, इसीलिए तो पेड़ पौधों को क्या कहा जाता है, स्वपोषी कहा जाता है। तो उनमें स्वयं से भोजन बनाने के लिए क्या पाया जाता है, एक वर्णक पाया जाता है और उस वर्णक को क्या बोला जाता है, क्लोरोफिल कहा जाता है। तो उसी प्रकार से जीवाणुओं में भी, है ना, स्वपोषी करने के लिए क्या पाया जाएगा, प्रकाश संश्लेषण की उनमें भी क्या होगी, क्रिया होगी। लेकिन पेड़ पौधों में जिस प्रकार प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल पाया जाता है, तो जब बैक्टीरिया क्लोरो प्रकाश संश्लेषण क्रिया कर रहे हैं तो उनमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाएगा, हाँ, लेकिन उनमें क्लोरोफिल के समान मिलते जुलते वर्णक पाए जाते हैं। तो स्वपोषी दो प्रकार से होता है। जब बैक्टीरिया क्या करेंगे, खुद से अपना भोजन बनाएंगे तो वह दो तरीका से बनाएंगे। एक है प्रकाश संश्लेषी जीवाणु, जो अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से बनाएंगे, और दूसरा है रसायन संश्लेषी जीवाणु। तो स्वपोषी में दो तरीके से जीवाणु पाए जाते हैं, एक जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कर अपना भोजन बनाते हैं और दूसरा जो रसायनों को संश्लेषित कर अपना भोजन बनाते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधों में पाया जाता है, लेकिन उनमें प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए क्लोरोफिल पाया जाता है। लेकिन बैक्टीरिया में क्या होता है कि उनमें क्लोरोफिल के समान मिलते जुलते वर्णक पाए जाते हैं। तो हम यहाँ पर जैसे प्रकाश संश्लेषण को यदि लिखेंगे, प्रकाश संश्लेषी जीवाणु कैसे अपना पोषण प्राप्त करते हैं, तो यहाँ पर क्या लिख सकते हैं हम कि जो प्रकाश ऊर्जा का उपयोग करके, है ना, ऐसे जीवाणु जो प्रकाश ऊर्जा का उपयोग करके अपना भोजन बनाते हैं। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि प्रकाश ऊर्जा का उपयोग कर भोजन बनाते हैं। तो इनमें प्रकाश को अवशोषित करने के लिए क्या पाया जाएगा, तो इन बैक्टीरिया में क्लोरोफिल, क्लोरोफिल किसमें पाया जाता है, पेड़ पौधों में पाया जाता है, जिनकी वजह से वो हरे दिखाई देते हैं और यही जो है वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में मदद करता है। लेकिन जो प्रकाश संश्लेषी बैक्टीरिया होते हैं उनमें क्लोरोफिल से मिलते जुलते वर्णक पाए जाते हैं, प्रेजेंट होते हैं। जैसे कि अगर हम फॉर एग्जांपल के लिए देखेंगे कि वह कौन-कौन सा वर्णक हो सकता है, तो पहला है बैक्टीरियोपरप्यूरिन, बैक्टीरियोपरप्यूरिन वर्णक पाया जाता है, पिगमेंट्स। और एक है बैक्टीरियोक्लोरोफिल, बैक्टीरियोक्लोरोफिल ये भी क्या है, पिगमेंट्स है। तो जो बैक्टीरियोपरप्यूरिन जो पिगमेंट्स है वह बैंगनी कलर के जीवाणुओं में यह वर्णक प्रेजेंट होता है। उसी प्रकार से जो लाल कलर के बैक्टीरिया दिखाई देते हैं उनमें बैक्टीरियोक्लोरोफिल नामक पिगमेंट्स पाया जाता है। ये दोनों पिगमेंट्स क्या करते हैं, बैक्टीरिया को प्रकाश ऊर्जा में मदद करते हैं और उसके थ्रू फिर वह क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कर अपना पोषण प्रदान करते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि जो पेड़ पौधे हैं वो क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की ऊर्जा में कार्बन डाइऑक्साइड और पानी का यूज़ करके क्या बनाते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं और क्या बनाते हैं, ऑक्सीजन बनाते हैं। लेकिन यहाँ पर जो बैक्टीरिया है वह पानी का यूज़ नहीं करते हैं। तो जब यहाँ पर वो पानी का यूज़ नहीं करते हैं तो क्या चीज़ का यूज़ करते होंगे? तो यहाँ पर जो बैक्टीरिया होते हैं जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं वह पानी के जगह कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों का उपयोग करते हैं, है ना। ये बात आप याद रखिएगा कि जो बैक्टीरिया है वह पानी का यूज़ नहीं करते हैं, वह अकार्बनिक और कार्बनिक पदार्थों का यूज़ करते हैं। इसी तरीका से हम दूसरा देखेंगे, रसायन संश्लेषी जीवाणु। इसमें क्या होगा कि वे जीवाणु जो क्या करते हैं, रसायनों, रसायन ऊर्जा का उपयोग करके अपना भोजन बनाते हैं। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि वह जीवाणु जो रसायन ऊर्जा का उपयोग करते हैं, ये रसायन ऊर्जा का उपयोग करते हैं और कार्बनिक तथा अकार्बनिक, कार्बनिक व अकार्बनिक यौगिक का यूज कर ऑक्सीकरण करते हैं, है ना। तो रसायन संश्लेषी जीवाणु क्या करते हैं, वह जीवाणु जो रसायन ऊर्जा का उपयोग करते हैं। प्रकाश वाले क्या करते हैं, प्रकाश ऊर्जा का उपयोग करते हैं। रसायन संश्लेषी जीवाणु कार्बनिक व अकार्बनिक यौगिकों का यूज कर ऑक्सीकरण करते हैं। मतलब ये जो कार्बनिक और अकार्बनिक जो पदार्थ होते हैं उनको क्या करते हैं, तोड़कर, है ना, उनको सरल पदार्थों में तोड़कर अपना भोजन प्राप्त करते हैं। इसीलिए इन जीवाणुओं को क्या कहा जाता है, रसायन संश्लेषी जीवाणु कहा जाता है।
तो ये भी दो प्रकार के होते हैं, रसायन संश्लेषी जीवाणु भी दो प्रकार के होते हैं। एक होता है जो अकार्बनिक पदार्थों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, रसायन संश्लेषी अकार्बनिक पोषक प्राप्त करने वाले जीवाणु। उसी प्रकार से यहाँ पर रसायन संश्लेषी कार्बनिक पोषक जीवाणु। तो रसायन संश्लेषी जीवाणु भी दो प्रकार के होते हैं, एक जो अकार्बनिक पदार्थों को अपना भोजन बनाते हैं और दूसरा जो कार्बनिक पदार्थों को अपना भोजन बनाते हैं। तो यहाँ पर अगर हम एग्जाम्पल में देखेंगे तो यहाँ पर लिख सकते हैं नाइट्रीकरण जीवाणु। नाइट्रीकरण जीवाणु जो क्या करते हैं, नाइट्रोजन का उपयोग करके अपना भोजन बनाते हैं। तो यहाँ पर यदि अगर हम एक देखेंगे कि जो नाइट्री नाइट्रीकरण जो जीवाणु है, है ना, तो इसमें कौन सा जीवाणु नाइट्-, नाइट्रोजन का उपयोग करेगा, तो नाइट्रोसोमोनास। यहाँ पर आप नाम लिख लीजिएगा नाइट्रोसोमोनास। वो क्या करता है, अमोनिया को, है ना, अमोनिया प्लस ऑक्सीजन को क्या करता है, two N O two plus H hydrogen gas के रूप में प्लस एनर्जी में चेंज कर देता है। ये जो नाइट्रीकरण जो जीवाणु होते हैं नाइट्रोसोमोनास, है ना, जीवाणु का नाम है नाइट्रोसोमोनास, वो क्या करते हैं, अमोनिया और ऑक्सीजन का उपयोग करके, अमोनिया का है, अमोनिया और ऑक्सीजन का उपयोग करके, है ना, उसको नाइट्रोजन और हाइड्रोजन गैस और एनर्जी में क्या कर देता है, चेंज कर देता है और इस प्रकार वह अपना पोषण प्राप्त करता है। इसी प्रकार से जैसे कि कार्बनिक में हम देखेंगे तो कार्बनिक में एग्जाम्पल हम देख लेते हैं मीथेन जीवाणु। मीथेन जीवाणु, ये जो मीथेन जीवाणु है वह आप इसका नाम जानते होंगे, आप मीथेन जीवाणु पढ़ चुके हैं जिसका नाम है मीथेनोकोकस, है ना। कौन सा जीवाणु है वह, मीथेनोकोकस। आर्की बैक्टीरिया में पढ़ा होगा मीथेनोकोकस करके, आपको नाम याद भी आ रहा होगा। ये क्या करते हैं, मीथेन को, है ना, सरल पदार्थों में चेंज करके अपना भोजन प्राप्त करते हैं। तो वह किस प्रकार से करते हैं, तो इसका हम रिएक्शन देख लेते हैं। Two H two plus two O two. उसके बाद ये किसमें चेंज होते हैं? Carbon dioxide plus H two O जल में और प्लस एनर्जी का फॉर्मेशन करते हैं। तो इस प्रकार से जो मीथेन जीवाणु हैं वह क्या करते हैं? मीथेन और ऑक्सीजन से क्रिया करके, है ना, कार्बन डाइऑक्साइड और पानी और एनर्जी में चेंज हो जाते हैं। और उस मीथेन जीवाणु का नाम क्या है? मिथेनोकोकस। तो इस प्रकार से था ये रसायन संश्लेषी जीवाणु। अगला हम देखेंगे विषमपोषी जीवाणु। तो यहाँ पर हम देखेंगे विषमपोषी जीवाणु। विषमपोषी का मतलब क्या होता है कि यह अपने भोजन के लिए किसी दूसरे जीवों पर डिपेंड रहते हैं। तो यहाँ पर जो विषमपोषी है वह दो प्रकार से होते हैं। विषमपोषी में आप क्या लिखेंगे डेफिनेशन में कि वे जीवाणु जो अपने भोजन के लिए किसी अन्य जीवों पर डिपेंड रहते हैं, और विषमपोषी जो है वह दो प्रकार के होते हैं। पहला है परजीवी परजीवी जीवाणु और दूसरा है मृतोपजीवी जीवाणु। तो यहाँ पर देखेंगे जो परजीवी जीवाणु है वह क्या होता है। परजीवी जीवाणु क्या होंगे? ये अपने पोषण के लिए किसी अन्य जीवों पर डिपेंड रहेंगे, है ना, और उस पर परजीवी के रूप में उपस्थित रहते हैं। मृतोजीवी मतलब क्या होता है कि वे जीवाणु जो अपना भोजन किसी सड़े गले पदार्थ या मृत जीव, है ना, या मृत जो पेड़ पौधे होते हैं उनसे अपना पोषण प्राप्त करते हैं, तो उनको कहा जाता है मृतोपजीवी। तो यहाँ पर जो परजीवी जीवाणु है उसका हम डेफिनेशन लिख लेते हैं। जैसे कि अगर हम यहाँ पर देखेंगे कि जो परजीवी जीवाणु है, है ना, वो दूसरों पर क्या रहते हैं, उपस्थित रहते हैं, है ना, पोषक पोषक जीव के रूप में क्या होते हैं, पोषक जीवों पर या परजीवी के रूप में उपस्थित होते हैं। जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल देखेंगे इसका तो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, है ना, जो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक जो जीवाणु है वह क्या होता है, जीवों में परजीवी के रूप में उपस्थित रहता है। और कौन सा रोग उत्पन्न करता है वह, तो टीबी रोग, है ना, जिसको क्या बोला जाता है, ट्यूबरकुलोसिस। तो यह टीबी रोग उत्पन्न करता है। उसी प्रकार से जो परजीवी जीवाणु है वह हानिकारक भी होते हैं, है ना, और कुछ क्या होते हैं, मतलब कुछ अगर उपस्थित हैं भी तो वह रोग उत्पन्न नहीं करते हैं। तो परजीवी जीवाणु, ये जीवाणु दूसरे जीवित पोषकों पर डिपेंड रहते हैं, मतलब वो अपना भोजन जीवित जीवित है ना, जो जीव जीवित रहते हैं उनसे अपना भोजन प्राप्त करते हैं। तो यह दो तरीके से होता है कि इसमें पहला होगा कि अरोगजनक, मतलब ऐसे जीवाणु जो यदि दूसरे जीवों पर उपस्थित हैं लेकिन उनको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाते हैं तो इसको क्या बोला जाता है? हानि रहित। अरोगजनक मतलब वह रोग उत्पन्न नहीं करता, जिससे उनको हानि नहीं पहुंचती है। तो ऐसा कौन सा जीवाणु है जो मनुष्यों में यदि उपस्थित है और उनको रोग उत्पन्न नहीं करता है? तो इसका एग्जाम्पल लिख लीजिएगा आप, ई कोलाई। ई कोलाई नामक जो जीवाणु है वह मनुष्य के आंत में उपस्थित होता है। मनुष्य के आंत में परजीवी के रूप में उपस्थित होता है और यह इनको कोई भी हानि नहीं पहुंचाता है। उसी प्रकार से यदि हम दूसरा देखेंगे, रोगजनक। रोगजनक जीवाणु क्या होते हैं कि यह रोग उत्पन्न कर दें, करेंगे, है ना, मतलब हानि युक्त, हानि पहुंचाते हैं। तो ऐसा कौन सा जीवाणु है जो मनुष्यों में क्या करता है, परजीवी के रूप में उपस्थित होकर उनमें रोग उत्पन्न करता है। तो ऐसे बहुत से जीवाणु हैं, है ना, जो क्या करते हैं, रोग उत्पन्न करते हैं। जैसे कि अगर एग्जाम्पल में हम देख लेते हैं डिप्लोकोकस, डिप्लोकोकस न्यूमोनी। अभी इससे पहले ही हम मैंने एक बताया था, क्या बताया था, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। ये क्या करता है, टीबी रोग उत्पन्न करता है। डिप्लोकोकस निमोनी क्या करता है, निमोनिया रोग उत्पन्न करता है। उसी प्रकार विब्रियो कॉलेरी है जो कॉलरा नामक बीमारी उत्पन्न करता है, है ना। तो ऐसे बहुत से जीवाणु हैं जो क्या करते हैं, मनुष्यों में रोग उत्पन्न करते हैं, है ना, और परजीवी के रूप में उपस्थित होते हैं। अगला देखेंगे विषमपोषी के अंतर्गत पहला हो गया परजीवी जीवाणु और दूसरा है मृतोपजीवी जीवाणु। क्या होता है मृतोपजीवी जीवाणु? तो वे जीवाणु जो सड़े गले पदार्थ या मृत पेड़ पौधे जीवों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि जो मृतोपजीवी जीवाणु हैं यह पोषण हेतु सड़े गले व कार्बनिक पदार्थों पर डिपेंड रहते हैं और उस पर डिपेंड होने की वजह से यह क्या करते हैं, जटिल कार्बनिक पदार्थों को किसमें चेंज कर देते हैं, सरल अकार्बनिक पदार्थों में चेंज कर देते हैं। एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा बेसिलस माइकोइडिस। इसका पहला एग्जाम्पल हो जाएगा बेसिलस माइकोइडिस।
एक और हो सकता है स्यूडोमोनास। ये जो बैक्टीरिया हैं वह मृतोपजीवी बैक्टीरिया के अंतर्गत आते हैं। लास्ट हम देख लेते हैं सहजीवी। यहाँ पर हम देख लेते हैं कि सहजीवी जीवाणु क्या होता है। विषमपोषी और सहजीवी जीवाणु, है ना, सहजीवी और विषमपोषी दोनों क्या है, दूसरों पर डिपेंड रहते हैं। लेकिन जो विषमपोषी होता है वह क्या करता है कि जिस भी जीवों पर निर्भर होगा उसको हानि पहुंचाता है। लेकिन जो सहजीवी है वह क्या करते हैं कि यह अगर दूसरे जीवों पर उपस्थित हैं तो बदले में क्या करते हैं, उनको लाभ पहुंचाते हैं। तो ऐसे जीवाणु जो दूसरे जीवों के साथ परस्पर संबंध स्थापित कर लेते हैं, है ना, और एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं। जैसे कि अगर आप जानते ही हैं कि ऐसा कौन सा जीवाणु है जो सहजीवी का काम करता है, तो राइजोबियम। जो राइजोबियम नामक जीवाणु है वह क्या करता है, कहाँ उपस्थित रहता है, तो यह जड़ों पर पाया जाता है। जो दलहनी फसल होते हैं उनकी जड़ों पर पाया जाता है, है ना, गांठ के रूप में। और क्या करता है, यह पौधों को नाइट्रोजन स्थिरीकरण में मदद करता है। और बदले में क्या करता है, बदले में इनको क्या मिलता है, वहाँ पर आवास, रहने का स्थान मिलता है, उनको पोषक मिलता है। और पौधों को क्या करते हैं, यह नाइट्रोजन स्थिरीकरण में मदद करते हैं और उनको नाइट्रोजन पहुँचाते हैं। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि जो राइजोबियम है वह क्या करता है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है पौधों में। और यह कहाँ, कौन से पौधों में पाया जाता है, तो जो दलहन वाले जितने भी फसल होते हैं उनके जड़ों पर, है ना, उनके जड़ों में यह गांठ के रूप में प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से था यह जीवाणुओं में पोषण।